हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज है श्री durga Ashtami. आज हम कन्या पूजन करेंगे सभी अपने अपने घर में, और जिनके यहाँ नवमी की जाती है तो वो कल कन्या पूजन करेंगे। कन्या पूजन का महत्व क्या है और दो वर्ष से लेकर के दस वर्ष तक की जो कन्याओं का हम पूजन करते हैं उनका क्या क्या स्वरूप होता है, ये हम आपको आज बताएंगे। तो आइए पहले आज का हम पंचांग देख लेते हैं। तेरह अक्टूबर सन दो हज़ार इक्कीस दिन बुधवार, आश्विन माह शुक्ल पक्ष संवत दो हज़ार अठहत्तर, तिथि अष्टमी, नक्षत्र पूर्वाषाढ़ा, राहु काल बारह से डेढ़, दिशा शूल उत्तर पूर्व दिशा। अब देखो, आज सभी अपने अपने घर में जो अष्टमी करते हैं बहुत अच्छे से अष्टमी कीजिएगा। और हमने जो सरल विधि से आपको पाठ विधि बताई थी तो वो तो आपकी कल सप्तमी तक पूर्ण हो गई होगी। हमेशा आप ऐसे ही कर सकते हैं, इसी विधि से कर सकते हैं। बाकी जब हमारे आने वाले समय में शिविर समागम प्रारंभ होंगे तो उसमें आप आना जाना शुरू करिएगा और भी बहुत गहरी गहरी बातें आपको जानने और समझने को मिलेंगी। बाकी अच्छे से हमारा कार्यक्रम हमेशा हमेशा देखते रहिएगा। आज जिनका सप्तमी पाठ पूरा हो चुका है और जिनके घर में अष्टमी होती है तो भगवती को अच्छे से धूप दीप दे करके सोलह प्रकार से उनके वस्तुएं जो हम बताते हैं पंचोपचार या षोडोपचार करके भगवती को तिलक आदि लगा करके आज के दिन भगवती को नारियल का, नारिकेल का जो नारियल होता है ना, उसकी गिरी का भोग लगाया जाता है, बड़ा अच्छा रहता है। और बाद में वो ही भोग कन्याओं को भी बांटा जाता है। तो आज सबसे पहले भगवती का पूजा अर्चना कर लें। पाठ तो आपका पूर्ण हो ही गया है। अधिक के लिए जैसे नवार्ण मंत्र की तीन माला कर लें, पांच माला कर लें, इसके साथ साथ और सिद्ध कुंजी का है, जो भी आपकी दैनिक पूजन है वो अच्छे से करके अपनी रसोई को तैयार करें। आपने आज के दिन जो भी कन्याओं के लिए पूजन के लिए बनाया है उसे अच्छे से सारा रेडी टू मूव रखें। और कढ़ाई में जिसमें आप हलवा बनाएंगे साफ स्वच्छ कढ़ाई होनी चाहिए, उसमें मांसाहार आदि का प्रयोग कभी ना किया गया हो। दूसरी बात, जब वो बनकर के तैयार हो जाए तो कढ़ाई के दाहिने कूंधे पर जो पकड़ने वाला होता है वहाँ धागा कलावा बांधें दुर्गा जी का ध्यान करते हुए, और तिलक लगा दें माँ इंद्राक्षी का ध्यान करके। सबसे पहले भोग भगवती को लगा दें बाद में जैसे हमने कल भी सारी बातें बता दी थी चलते चलते भी आपको, तो वही भोग सारे भोग में मिला करके फिर जो कन्याएं वगैरह आप कराएंगे उन सबको खिलाएं। तो आइए आज का थोड़ा स्वरूप जान लें और कल का भी हम संक्षिप्त रूप में बता देते हैं। आइए जानें आज का स्वरूप। आज महागौरी का पूजन किया जाता है, यानी कि जो भी आप भगवती का आज पूजन करें महागौरी का ध्यान करते हुए करें कि आज का ये पूजन भगवती महागौरी को समर्पित है। कल का जो पूजन रहेगा वो भगवती सिद्धिदात्री का रहेगा। आज का जो नैवेद्य लगता है अष्टमी के हिसाब से, वो भगवती को नारियल का, नारियल की गिरी का भोग लगाएं या नारियल के दो टुकड़े करके उसका भोग लगा सकते हैं अगर मंदिर वगैरह आप जा रहे हैं तो, नहीं तो घर में नारियल का ही गिरी का भोग लगाएं। कल का जो भोग रहेगा यानी कि नवमी का, वो धान का लावा कल भगवती को भोग लगेगा। आज जैसे कि दिन बुधवार है, बुधवार के हिसाब से मक्खन का भोग लगेगा और कल गुरुवार के हिसाब से भगवती को देसी खांड का भोग लगेगा। और इसमें से कई बार ऐसा कुछ संभव ना हो तो कोई बात नहीं है, जितना आपसे आसानी से बन जाए वो आप कर लें। अब देखिएगा, मैंने जैसे कहा कई बार देसी खांड नहीं मिलती, कई बार कहीं किसी घर में कई बार नारियल नहीं मिल पाता, लाना भूल जाते हैं, तो सर्वश्रेष्ठ है कि भगवती को दूध का भोग लगा दें और किसी भी ऋतु फल का, जो भी मौसमी फल, जैसे आजकल केला है, आ, संतरा है, मौसमी है, किसी भी फल का भगवती को भोग फिर लगाया जा सकता है, ऐसा कुछ नहीं है। और यदि हम जो हम बता रहे हैं प्रॉपर ऐसा लगा सकते हैं तो बहुत अच्छा रहता है। आठ नौ कन्याएं बुला में उन्हें उनके पैर धुलाएं, चरण धुलाएं, तिलक लगाएं और उनको हलवे पूड़ी का भोग देवें और नारियल की गिरी देवें। कन्या जो पूजन किया जाता है दो वर्ष से लेकर के दस वर्ष तक की कन्या इसमें मानी गई है। अब दो वर्ष की कन्या का क्या स्वरूप होता है, तीन वर्ष की कन्या का क्या स्वरूप होता है, आइए हम आपकी नॉलेज के लिए आपको बता दें। दो वर्ष की आयु वाली कन्या उनको कुमारी स्वरूप में माना जाता है, वो कुमारी नाम से उनका स्वरूप होता है। तीन वर्ष की कन्या त्रिमूर्ति स्वरूप में मानी जाती हैं। चार वर्ष की कन्या को कल्याणी स्वरूप माना जाता है। पाँच वर्ष की आयु वाली कन्या को रोहिणी स्वरूप माना जाता है। छः वर्ष की आयु वाली कन्या को कालिका का स्वरूप माना जाता है। सात वर्ष की आयु वाली कन्या को चंडिका का स्वरूप माना जाता है। आठ वर्ष की कन्या को सांभवी का स्वरूप माना जाता है और नौ वर्ष की कन्या को दुर्गा का स्वरूप माना जाता है और दस वर्ष की आयु वाली कन्या को सुभद्रा का स्वरूप उनका माना जाता है। तो ये भगवती के ही दस स्वरूप होते हैं जो कन्याओं के रूप में उनको हम पूजते हैं। तो यदि आपके आपको बहुत अच्छा रहे, नौ कन्या मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं तो आठ कन्या मिल जाए, आठ कन्या रख लें, पाँच मिल जाए पाँच रख लें, एक छोटा बालक उसमें बटुक के रूप में बिठा लें। इन सबको अच्छे से जो भी आपको करना है। हमने कहा था ये जैसे हम आजकल ज़्यादा ही वो बन गए हैं, पाश्चात्य लोग हो रहे हैं हम, ये फ्रूटी, ये चिप्स, ये नाना भांति के, हम ये भी नहीं देख पाते कि बिस्किट्स किस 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 किस्म के हैं, और इसी के साथ साथ जैसे ही चॉकलेट, ये उस समय भोग में कतई नहीं दिया जाता। ये ध्यान रखें। जो हमारा वैदिक दस्तूर है, जो हमारा सनातन सभ्यता के हिसाब से भगवती को मिष्ठान का भोग लगता है, पूड़ी का लगाइए, नारियल का उनको गिरी दीजिए, कोई घर में और मिष्ठान बना दिए वो दीजिएगा आप, ठीक है। और बाकी जब आप सारा पूजन कर लें, पूजन के बाद जब भगवती के स्वरूप के रूप में आपने भगवती का, जैसे हमने बताया ये भगवती के स्वरूप दिए, इन स्वरूपों का जब पूजन कर लें और जब कन्याएं उठ जाएं, चलने लगें, तब आप चाहें उन्हें कुछ भी दीजिएगा, खिलौना दीजिए, टॉयज़ दीजिए, चॉकलेट दीजिए, फिर कुछ भी दीजिएगा, कोई आपको मना नहीं करता है। क्योंकि जब वो पूजन पूजन आप उनका कर रहे हैं उस समय वो भगवती स्वरूपा हैं। क्या आप भगवती को चॉकलेट खिलाएंगे? क्या भगवती को आप चिप्स खिलाएंगे? क्या भगवती को आप ये ऊटी टूटी क्या होती है फ्रूटी ये पिलाएंगे आप भगवती को? अरे भाई कहाँ है हम, किस सभ्यता की बात कर रहे हैं? घर में कन्या पूजन बड़ा विशेष मायने रखता है। भगवती का कितना ही बड़ा अनुष्ठान कर लीजिए आप, यदि कन्या पूजन ढंग से नहीं हुआ तो वो अनुष्ठान अच्छे से नहीं माना जाता। इसलिए मेरी बात का कृपया आप बुरा ना माना करें। तो बाद में आप कुछ भी करिए, क्योंकि बाद में फिर वो बाल स्वरूप है, बाल स्वरूप को आप प्रसन्न करने के लिए आप कुछ भी दीजिएगा, आपको कोई नहीं रोकता है। लेकिन पूजन के समय अपनी सभ्यता का ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं कलश की। सब कन्याएं वगैरह जब आपने देखा भाई अब ये जाएंगी, कलश उठाएं, थोड़ा थोड़ा छींटा मारें, अपने घर में भी छींटा मारें, तो उसके बाद उनको आप विदा करें। एक चीज़ ध्यान रखें, कलश में के नीचे जो आपने जयंती बोई है, जिसको जौ कहते हैं ना, खेती जिसको कहा जाता, हमने कल बताया था कि अगर सफ़ेद जौ उसमें पूरा निकल जाए, तिलक लगा करके धूप दीप दे लगा करके भगवती के चरणों में रख दें दशहरे तक, है ना, दशहरे तक रखें। और दशहरे के दिन फिर उसको उठा करके शाम के समय धूप दीप दे करके गल्ला लाकर तिजोरी में रख लें, भगवती का प्रसाद समझ के धन धान्य की वृद्धि होती रहेगी।
और ये पहचान आप कर लें कि पूरा सफ़ेद है या आधा सफ़ेद है आधा हरा है, वो नहीं रखा जाता, उसका हम पूजन करेंगे। अब जो आपने जयंती बोई है, थोड़ी थोड़ी जयंती भगवती को अर्पण कर दें, राम जी को अर्पण कर दें। अब जयंती को जुका तो रखें, पानी वगैरह की हल्के हल्के पानी की व्यवस्था रखें। दशहरे तक ये जयंती आपको रखनी है। और दशहरे में जयंती के कुछ प्रयोग, हमारा जो दशहरे का विशेषांक है वो आप देख लेना, आपको शीघ्र ही सारी बातें उसमें पता लग जाएंगी कि जयंती का क्या महत्व है और उसके क्या क्या प्रयोग हैं और दशहरे में क्या हम विशेष प्रकार के कुछ उपाय कर सकते हैं, उससे जानने के लिए आप हमारा दशहरा विशेषांक देखें। अब हम एक चीज़ और बताएं, जो ये कलश में जल भर के रखा जाता है बड़ा ही कीमती होता है। मस्तक के ऊपर अभिसिंचन करने से व्यक्ति की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। रोगी के ऊपर सिंचन करने से रोगी का दूर रोग दूर होता है। घर में उसका सिंचन करने से, छींटे मारने से प्रेत आदि जो भी इस प्रकार की चीज़ें घर में हो, नेगेटिव ऊर्जा हो, वो दूर होती है। खेत खलियान में पशुओं के ऊपर देने से वृद्धि होती है, यानी कि पशुओं की दूध में वृद्धि होती है। पशु बीमार रहते हैं तो दूर होते हैं, खेत खलियान में फसल अच्छी आती है। जहाँ संतान ना होती हो, गर्भ न ठहर पाता हो, तो ऐसी स्थिति में भी प्रसाद रूपेण छींटा भी मारा जाए और थोड़ा पीने के लिए भी दिया जाए, भगवती की कृपा से शीघ्र ही झोली भर जाती है। और जो आपके खजाने लॉकर वीरान पड़े हों, थोड़ा जल बचा लें, उनमें भी छींटा मारें तो भगवती की कृपा से धन धान्य की वृद्धि होने लगती है। तो ये सरलता भरी बातें थी, आप नोट करें। बस हमें आपसे एक ही चीज़ चाहिए कि इस प्रकार के जितने भी हम कार्यक्रम देते हैं उन्हें सनातन धर्म के नाते आगे भी शेयर कीजिएगा, आगे भी लोगों को बताइए, ताकि काफ़ी लोग सुन सकें और उन सरल बातों को समझ सकें। और बाकी का जो जल बच जाता है वो किसी गमला में, प्लांट में, कहीं भी आप उसको दे सकते हैं। अब बाकी सारा काम हो गया है। जो नौमी में नौमी करेंगे वो नौमी को इसी प्रकार से कल नौमी कर लेना, जैसे आज मैंने अष्टमी का प्रारूप बताया है। आ गया समझ में? तो नौमी वाले भी ध्यान से इसी एपिसोड को देख लेना। बाकी जो कुछ थोड़ा बहुत मेरे भी माइंड में रह जाती हैं बातें, वो कमी बेसी हम कल सुबह सात बजे के कार्यक्रम में, कल नौमी में दोबारा से हम बता देंगे। और दशहरा का कार्यक्रम विशेषांक हमारा सुन लेना और देख लेना। आइए साधको, समय हो चला आज की ध्यान साधना का। आज की ध्यान साधना में भगवती दुर्गा से हम नमन करें और उनकी दो मिनट के लिए ध्यान साधना करें।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरात् स्तारानायकशेखरां स्मितमुखी भापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत् पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलं भुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमास्य पाददशकां सेवे महाकालिकां। यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवं। विद्युद्दाम समप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्या विहकरवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां। हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवती का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो साधकों, सब कुछ बहुत अच्छे से करना। और बाकी यदि जीवन में किसी भी प्रकार की कोई समस्या है, आप देश विदेश में कहीं भी रहते हैं, हमसे ज्योतिषीय परामर्श के लिए आप कॉल अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे संस्थान में फ़ोन करके कॉल अपॉइंटमेंट अपनी बुक करा सकते हैं, यानी कि अपनी अपॉइंटमेंट फिक्स करा सकते हैं। और दूसरी बात, जिन जिन साधकों की वैदिक जन्म पत्रिकाएँ हैं, थोड़ा सा विलंब हुआ है क्योंकि नवरात्र में देखो भाई हम भी थोड़े बिजी हैं, शीघ्र से शीघ्र सबको भेजने का हम प्रयास करेंगे। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ दुर्गा।
ऑर्डर्स मेरे पास लगभग ना के बराबर थे। मेरी फैक्ट्री लग रहा था कि शायद मुझे बंद करनी पड़ेगी, कोई दूसरा बिजनेस करना पड़ेगा। मैंने नाम बहुत कमा लिया, लेकिन पैसा मेरे पास बिल्कुल नहीं। टीवी में एक छोटा सा मंत्र, अभी तंत्र मंत्र की बात हो रही थी, तांत्रिक मंत्र रहा होगा, मैं इतना अनुभवी नहीं हूँ, मैं इतना ज्ञानी नहीं हूँ।
मैंने उस मंत्र को पढ़ा, रविवार के दिन उन्होंने पढ़ने के लिए बताया था। मैंने मंत्र पढ़ा, भंवर वीर भंवर वीर तू चेला मेरा, खोल दुकान कहा कर मेरा। मैंने उन दानों को बिखेरा और आप यकीन नहीं मानेंगे, मैंने दोपहर के समय में ही मेरे पास फ़ोन आने लगे, ऑर्डर्स ऑर्डर्स। आज की तारीख में मैं इतना परेशान हूँ, इतने ऑर्डर्स हैं मेरे पास, लेकिन आज भी मैं परेशान हूँ क्योंकि मैं उन ऑर्डर्स को एग्जीक्यूट नहीं कर सकता। अभी भी मुझे आपकी ही शरण चाहिए। ऑर्डर्स मेरे पास बहुत हैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह दस बजे से शाम छह बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।